नमस्कार साथियों, मैं मास्टर vinod sir हाजिर हूँ एक और नए टॉपिक के साथ। देखिए साथियों, आज हम आपसे बात करेंगे, इसमें ये राजस्थान का जो मैप दे रखा है, इस मैप में राजस्थान के अंतिम बिंदु। देखिए ये उप, ये पूरब में दे रखा है ये वाला इलाका, ये पूर्वी इलाका है। पूरब में हमारा एक जिला है धौलपुर। कौन सा साथियों? धौलपुर। देखिए ये धौलपुर, जो ये धौल, जो राजस्थान की जो पूरब में जो अंतिम सीमा है वो धौलपुर में तक जाती है और धौलपुर का गांव है सिलाना गांव। कौन सा है साथियों? सिलाना गांव। ये सिलाना गांव धौलपुर, इसे हम ऐसे भी याद रख सकते हैं, कपड़े सिलाने जाओ धौलपुर। देखिए इसके जो उत्तर में है, उत्तर में दे रखा है कोणा गांव गंगानगर। कौन सा है साथियों? कोणा गांव गंगानगर दे रखा है ये वाला, कि उत्तर में इसकी अंतिम जो छोर है या अंतिम बिंदु है इसका, वो कोणा गांव गंगानगर में है। अगर अब बात कर लेते हैं हम पश्चिमतम बिंदु इसका। देखिए साथियों, आपने देखा होगा पश्चिम में जो जिला है वो है जैसलमेर। पश्चिमतम जिला कौन सा है? ये जैसलमेर है। और इसका जो अंतिम बिंदु है वो है कटरा गांव। कौन सा गांव है? कटरा गांव। आप लोग देख रहे हैं ये गुजरात वाला साइड है या पाकिस्तान वाला साइड है। देखिए पाकिस्तान वाला साइड है तो यहाँ पर हमेशा मारकाट होते रहते हैं। तो कटरा गांव, सम तहसील जैसलमेर, ये इसका अंतिम बिंदु है। अगर बात करते हैं हम आपसे दक्षिण राजस्थान की, देखिए ये दे रखा है दक्षिण में राजस्थान की जो अंतिम सीमा है वो जाती है बांसवाड़ा में। तो बांसवाड़ा में एक स्थान है बोरकुंड बांसवाड़ा। साथियों हम आपको जब नदी नलकूप आदि बताएंगे सिंचाई के साधन, तो ये भी बताएंगे सर्वाधिक बोर, बोरकुंड, सर्वाधिक बोर जो है, बोरों की जो मात्रा है वो बांसवाड़ा में है। तो बो फोर बोरकुंड और बो फोर बांसवाड़ा। देखिए साथियों ये भारत का मैप है। किसका है? भारत का। इसे ऊपर से नीचे तक पूरे मैप को देखिए। अब हम आपको बताएंगे, देखिए जरा इसमें थोड़ा सा राजस्थान के संबंध में हमें क्या बताना है। देखिए ये इस तरह से है, ये पूर्व से पश्चिम और ये उत्तर से दक्षिण। तो साथियों आप लोगों को पता लगा होगा कि जो राजस्थान का जो कंडीशन है वो कहाँ पर है। तो आप लोगों को लगा होगा, देखिए ये गुजरात है पश्चिमतम जिला पश्चिम, और उत्तर में है ये जे एंड के यानी जम्मू कश्मीर। तो इसके बीच वाला ये वाला क्षेत्र है, तो इसे हम क्या कहेंगे? उत्तर और पश्चिम के बीच वाली दिशा को उत्तर पश्चिम। तो भारत की स्थिति में राजस्थान की स्थिति क्या है, यानी राजस्थान किस दिशा में स्थित है, तो आपको पता लगा होगा साथियों ये उत्तर पश्चिम में। बार बार पेपर में प्रश्न पूछा जाता है कि राजस्थान भारत के किस दिशा में स्थित है। देखिए देखिए साथियों, ये देखिए राजस्थान का मैप है ये। ये देखिए राजस्थान का मैप है। इसमें हम इसमें आपको जानकारी देंगे कि राजस्थान की उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम लंबाई क्या है और इसका अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार कैसे कैसे है। देखिए साथियों, ये देखिए, ये दे रखा है आगे कि जो इसकी पूरब से जो पश्चिम लंबाई है, ये देखिए, आप लोगों को पता लगा होगा, रटना नहीं है, आपको समझना है। पूरब से पश्चिम इसकी लंबाई ज़्यादा है तो ये इसकी जो लंबाई है पूरब से पश्चिम वो है आठ सौ उनहत्तर। कितना है साथियों? आठ सौ उनहत्तर। और उत्तर से दक्षिण जो इसकी लंबाई है वो है इसकी 826। कितना है साथियों? 826। तो देखिए कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है, आरएस में पूछा गया था एक बार कि राजस्थान का उत्तर से दक्षिण और पूरब से पश्चिम जो अंतराल है वो क्या है। तो साथियों इनको हम घटाएंगे आपस में तो ये 43 बचता है। कितना बचता है? 43। तो 43 इसका अंतराल हो जाएगा। देखिए अभी हमने आपको इसकी सीमाओं के बारे में बताया था, तो इन सीमाओं में देखिए अगर मैं आपको इधर से बता देता हूँ, देखिए इधर से ये जो वाली सीमा है इसमें ऊपर ये पंजाब है और पंजाब के साथ में साइड में ये हरियाणा लगा हुआ है। देखिए आपको ये पता होगा पंजाब से नवासी किलोमीटर की सीमा लगी हुई है राजस्थान की। कितनी साथियों? नवासी। और हरियाणा से लगी हुई है बारह सौ बासठ। कितनी लगी हुई है? बारह सौ बासठ। जबकि उत्तर प्रदेश से आठ सौ सतहत्तर, आठ सौ सतहत्तर। इन सबको हम आगे ट्रिक के माध्यम से बताएंगे कि कैसे ट्रिक के माध्यम से इन्हें हम याद रख पाएंगे। आगे दे रखा है मध्य प्रदेश। कौन सा है? मध्य प्रदेश। ये देखिए जो मध्य प्रदेश वाला इलाका है, ये वाला इलाका मध्य प्रदेश, ये जो मध्य प्रदेश है, ये जो मध्य प्रदेश है, ये यहाँ से लेकर के बांसवाड़ा से लेकर के और धौलपुर तक जो लगा हुए हैं, ये हैं दस ज़िले। कितने ज़िले हैं? दस ज़िले। और ये दस ज़िले सर्वाधिक सोलह सौ किलोमीटर की सीमा बनाते हैं। कितनी? सोलह सौ किलोमीटर की। इसके बाद इधर दे रखा है इसमें गुजरात। गुजरात जो है इससे छः ज़िले लगे हुए हैं। इनकी भी हम आपको शानदार ट्रिक बताने वाले हैं जस्ट अभी। देखिए इधर यहाँ से लेकर के बाड़मेर से लेकर के, कहाँ से साथियों? बाड़मेर से लेकर के और ऊपर श्री गंगानगर तक, यहाँ तक हमारे हमसे एकमात्र देश पाकिस्तान लगा हुआ है। और पाकिस्तान से जो सीमा लगी हुई है वो एक हज़ार सत्तर है और उसका नाम है रेड क्लिफ। क्या नाम है साथियों? Red Cliff. तो देखिए ये भी बहुत बार पूछा जाता है, जो ये राजस्थान का जो ये विस्तार है, यानी ये उत्तर में तेईस डिग्री, कितना है साथियों? तेईस डिग्री तीस मिनट से, तेईस डिग्री तीस मिनट, ये डिग्री का चिन्ह है और ये मिनट का चिन्ह है। आप लोग तेईस डिग्री तीन मिनट से और तीस डिग्री ऊपर क्या लिखा है देखिए, ऊपर दिखाता है हम आपको, ये लिख रहा है यहाँ पर ये वाला, यानी तीस डिग्री और बारह मिनट उत्तरी अक्षांश। अब देखेंगे पूर्वी देशा पूर्वी देशांतरी विस्तार इसका, ये है उनहत्तर डिग्री, ये देखिए लिख रहा उनहत्तर डिग्री और तीस मिनट से, उनहत्तर डिग्री तीस मिनट से अठहत्तर डिग्री और सत्रह मिनट। कितना है? सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर। देखिए लिख रहा। तो ये इसका विस्तार था साथियों, इसके बारे में हमने आपको बताया है। आगे हम आपको बता रहे हैं, देखिए। देखिए साथियों, अब हम हम आपको इनसे जो लगी हुई सीमाएँ हैं, उनको ट्रिक के साथ में कैसे बताएँगे, जरा देखना। ये देखिए इधर, ये लिख रहा है राजस्थान के साथ लगी हुई सीमाएँ। आप लोगों को पता होगा, राजस्थान की जो कुल स्थलीय सीमा है, वो उनसठ सौ बीस किलोमीटर है। कितनी है? उनसठ सौ बीस किलोमीटर। जो उनसठ सौ बीस किलोमीटर है, इसमें दोनों प्रकार की सीमाएँ हैं। एक तो राज्य की सीमाएँ और एक है अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ। तो राज्य की सीमा है अड़तालीस सौ पचास, कितनी है? अड़तालीस सौ पचास। और जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर। देखिए अब हम बात करेंगे इसमें पंजाब से लगी हुई सीमा कि पंजाब से सीमा जो लगी हुई है वो कितनी लगी हुई है, जरा देखना। यानी पंजाब से सबसे कम सीमा लगी हुई है नवासी किलोमीटर की, यानी एट नाइन किलोमीटर है और सबसे ज़्यादा गंगानगर से और कम लगी हुई है हनुमानगढ़ से। शानदार ट्रिक है साथियों इसकी, श्री हनुमान। क्या लिख रही है हमने? श्री हनुमान, श्री से श्री गंगानगर और हनुमान से हनुमानगढ़। देखिए आप लोग इधर देखना क्या लिख रहा है, श्री हनुमान, यानी श्री से श्री गंगानगर, हनुमानगढ़ से हनुमान से हनुमानगढ़। देखिए हरियाणा, हरियाणा की जो ट्रिक है ये दे रखा है, हरियाणा की जो सीमा है वो है बारह सौ बासठ किलोमीटर। कितना है? बारह सौ बासठ। जो बारह सौ बासठ किलोमीटर है ये सात जिलों से लगी हुई है। कितने जिलों से? सात जिलों से लगी हुई है। इसकी हमने ट्रिक बताई है साथियों, बहुत शानदार ट्रिक है। यदि आप दिल लगा के इस वीडियो को देखेंगे तो आपको पूरी सीमाएँ बहुत अच्छी तरह से याद हो जाएँगी। देखिए ट्रिक है, आज भरत ने हनुमान से झुंझुना चुराया। देखिए पूरा देखना इसे, आज भरत ने हनुमान से झुंझुना झुंझुना चुराया। देखिए साथी, चुराया शब्द और है इसमें आगे, क्या है? चुराया। तो आप एक बात सोचो, आज से हो जाएगा अलवर, जय से हो जाएगा जयपुर, भरत से हो जाएगा भरतपुर, नए इसमें साइलेंट रहेगा, हनुमान से हो जाएगा हनुमानगढ़, से से हो जाएगा सीकर और झुंझुनू से हो जाएगा झुंझुनू और चु, चुराया से हो जाएगा चूरू। क्या हो जाएगा? चूरू। तो ये सात, देखिए इसे यहाँ समझा रखा बहुत अच्छे से, यानी हरियाणा से बारह सौ बासठ है, सात जिलों से। ये देखिए आज भरत ने, आज भरत ने हनुमान से झुंझुना चुरा लिया। तो इसे देख लेना आप, पूरा लिखा हुआ है ये, इस तरह से मैंने पहले ही समझा दिया इसे। ये अलवर है, जयपुर है, भरतपुर है, ने का अर्थ साइलेंट है, हनुमान से हनुमानगढ़, सी से, से सीकर, झुंझुना से झुंझुनू और चुरा लिया से चूरू।
आगे है उत्तर प्रदेश। कौन सा है? उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश में हम देखेंगे कि उत्तर प्रदेश से किन किन की सीमा लगी हुई है। देखिए साथियों, आठ सौ सतहत्तर किलोमीटर की सीमा बनी हुई है। ये दो जिलों से है, भरतपुर और धौलपुर। किस किस से है? भरतपुर और धौलपुर से। सर्वाधिक लगी हुई है भरतपुर से, उसके बाद लगी हुई है धौलपुर से। देखिए, अब हम बात करेंगे मध्य प्रदेश से लगे दस राज्य जिलों की। देखिए साथियों, मध्य प्रदेश है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इससे प्रश्न बार बार पूछा जाता है कि राजस्थान की सर्वाधिक स्थलीय सीमा किस राज्य से लगी हुई है, तो वो लगी हुई है मध्य प्रदेश से, यानी एमपी से, सोलह सौ किलोमीटर। दस जिले लगे हुए हैं इसके। इन दस जिलों की शानदार ट्रिक है। देखिए, आप अच्छे से इसे देखेंगे तो आपको ये ट्रिकें याद हो जाएंगी। हमने लिखा है, देखिए साथियों, एक वर्ड होता है धोबी। क्या होता है? धोबी। जो कपड़ा धोने वाले लोग होते हैं उन्हें धोबी कहा जाता है, लेकिन यहाँ धोबी नहीं है, ये वर्ड है धोबी। क्या है? धोबी। तो हमने ट्रिक में लिखा है धोबी बाप को चिकबास की झाल दे। क्या लिखा है? धोबी बाप को चिकबास की झाल दे। देखिए साथियों, जो होना चाहिए छाल शब्द, लेकिन छाल से हमारा कोई अर्थ नहीं निकलता है, झाल से निकलता तो झाल मान लिया हमने इसको। तो धौ से हो जाएगा धौलपुर, भी से हो जाएगा भीलवाड़ा, बा से हो जाएगा बारा, पै से हो जाएगा प्रतापगढ़, को से हो जाएगा कोटा और ची से हो जाएगा चित्तौड़गढ़, कै से करौली, बा से बांसवाड़ा और स से सवाई माधोपुर। की साइलेंट है इसमें, और झाल से हो जाएगा झालावाड़ साथियों। तो ये दस जिले हैं, इनको हमने शानदार ट्रिक के माध्यम से आपको बताया है। देखिए आगे देखेंगे हम इसमें अभी गुजरात, यानी गुजरात से जो लगे हुए सीमाएं हैं वो देखेंगे। तो गुजरात से जो लगी हुई सीमा है वो है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर। इसे छः जिले सीमा बनाते हैं। कितने बनाते हैं? छः जिले। साथियों, इसकी भी बहुत शानदार और देसी और फनी ट्रिक है, वो है, देखो हमने क्या लिखा है, बाबा उड़सी जालौर। क्या लिखा है? बाबा उड़सी जालौर। ये लो देखिए, बाबा उड़सी जालौर, बा फॉर बाड़मेर, जा फॉर, देखिए देख बा फॉर बाड़मेर, एक बा का अर्थ होता है देखिए बाड़मेर और एक का होता है बांसवाड़ा, एक ऊ से होता है उदयपुर, डे से होता है डूंगरपुर, सी से होता है सिरोही और जालौर अपने आप में है ही। देखिए इस ट्रिक को यहाँ देखिए आप, मैंने इधर लिखा है इसे, ये देखिए बाबा उड़सी जालौर, तो इसे खोल देखिए, बाड़मेर बांसवाड़ा यानी बांसवाड़ा, बाड़मेर, उदयपुर, डे से डूंगरपुर, सी से सिरोही और जालौर से जालौर। ये था साथियों। देखिए अब आप हमें देखिए, अब हम आपको बताएँगे एकमात्र देश पाकिस्तान जो राजस्थान से सीमा बनाता है। देखिए साथियों, ये दे रखा है पाकिस्तान है और पाकिस्तान से जो सीमा लगी हुई है उसका नाम है रेड क्लिफ। क्या नाम है? रेड क्लिफ। बार बार पूछ जाती है राजस्थान में रेड क्लिफ की लंबाई क्या है, तो एक हज़ार सत्तर। इसको भी हमने ट्रिक के माध्यम से बताया है कि कैसे हम चार जिलों को ट्रिक के माध्यम से याद कर सकते हैं और वो चार जिलों को हम किस तरह याद करेंगे साथियों, जरा देखना। ये दे रखा है और ये क्रम पूछा जाता है हर बार पेपर में कि सबसे कम किस जिले से अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगी हुई है और सबसे ज़्यादा किस ज़िले से लगी हुई है। तो इनका हमने क्रम बताया है, सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड और आरएस में कई बार पूछा गया प्रश्न है। तो साथियों हमने एक ट्रिक लिखी है, एक वर्ड लिखा है बिग बाजे, बिग बाजे। देखिए साथियों, आपको एडजस्ट करना पड़ेगा ट्रिकों के साथ में, आप इसे दो तीन बार पढ़ेंगे आपको याद हो जाएगा। बी फोर बीकानेर, गे फोर गंगानगर, बा फोर बाड़मेर, जे फोर जैसलमेर। तो साथियों इनका सही क्रम है जो इनसे लंबाई लगी हुई है। तो आप लोग देखेंगे इधर बी फोर है बीकानेर, इसमें लगी हुई है एक सौ अड़सठ जो सबसे कम है। गे फोर गंगानगर, इसे 210 लगी हुई है। बा फोर बाड़मेर, इसे 228। साथियों राजस्थान पुलिस के पेपर में दो तीन बार इसे पूछा जा चुका है। बहुत इंपॉर्टेंट है कि बाड़मेर से कितनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगी हुई है, 228 किलोमीटर। जे फोर जैसलमेर, जैसलमेर से लगी हुई है चार सौ चौंसठ। साथियों जो सर्वाधिक है चार सौ चौंसठ। यदि हम इनको जोड़ के देखते हैं इन सबको तो इनका उत्तर होगा एक हज़ार सत्तर। अब आप लोग देख रहे हैं कि दो मात्र जिले हैं जो अंतर्राष्ट्रीय व अंतर्राज्यीय सीमा बनाते हैं, वो है बाड़मेर और गंगानगर। देखिए साथियों, बाड़मेर गुजरात से भी सीमा बनाता है और पाकिस्तान से बनाता है, गंगानगर पंजाब से भी सीमा बनाता है और पाकिस्तान से भी सीमा बनाता है। देखिए देखिए साथियों, यदि अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय सीमा के बारे में आपको विस्तार से जानकारी लेनी है तो हमने यहाँ पर इसका पीडीएफ डाउनलोड किया है, इसे आप देखते रहें। तो ये क्या लिखा है हमने आपको, देखिए ये है स्थलीय सीमा। क्या है? स्थलीय जो सीमा है वो है, आपको भी बताया था हमने वीडियो में कि उनसठ सौ बीस किलोमीटर है और अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसमें एक हज़ार सत्तर और अड़तालीस सौ पचास है अंतर्राज्यीय सीमा। ओके साथियों, अब ये देखेंगे इसमें सारा कुछ विवरण दिया गया है। अंतर्राज्यीय सीमा, ये राजस्थान के पांच राज्यों के साथ अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है। ये उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, देखिए उत्तर पूरब में पंजाब, उत्तर पूरब में ही हरियाणा है, पूरब में उत्तर प्रदेश, दक्षिण पूरब में मध्य प्रदेश और दक्षिण में गुजरात के साथ अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है। तो सबसे पहले दे रखा पंजाब, इसे आप अच्छे से पढ़ लेना, बहुत अच्छा लिखा है इसमें। यानी राजस्थान के दो जिले की सीमा पंजाब से लगती है और पंजाब के दो जिले फाजिल्का और मुक्तसर इनसे लगी हुई है। इन इनको आप अच्छे से पढ़ लेना ढंग से। जिला मुख्यालय किसका कहाँ है, किसका नज़दीक है, ये सब इसमें बहुत अच्छा सा लिखा हुआ है। जैसे पंजाब का सबसे नज़दीकी जिला मुख्यालय गंगानगर है। क्या है? गंगानगर। और दो ही तो जिले आ रहे हैं इसमें, दूर हो जाएगा हनुमानगढ़। अब आप देखा मैंने इसमें लिखा है हरियाणा, ये दिख रहा है आपको हरियाणा, ये देखिए हरियाणा, हरियाणा से बारह सौ बासठ बताई थी मैंने, राजस्थान से सात जिले और हरियाणा के भी सात जिले लगे हुए हैं। तो आप लोग देखेंगे सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, मेवात से लगे हुए हैं। तो आप लोगों को मैंने राजस्थान से लगे हुए जिलों की ट्रिक बता दी थी। साथियों जो ट्रिक बताई थी मैंने, देखिए बहुत अच्छी ट्रिक थी मैंने मैंने जो बताई थी वो आपने पीछे देखी होगी और आप उसे दोबारा भी देख सकते हो। अब है उत्तर प्रदेश, 877 किलोमीटर है और ये 877 किलोमीटर दो जिलों से लगी हुई है, भरतपुर और धौलपुर। किससे लगी हुई है साथियों? भरतपुर और धौलपुर से। तो आप देखेंगे उत्तर प्रदेश के दो जिलों मथुरा और आगरा से लगती है। केवल दो ही जिले हैं, मथुरा और आगरा, और उससे लगी है आठ सौ सतहत्तर। राजस्थान के भी दो और मध्य यूपी के भी दो ही जिले हैं। देखिए ये देखिए मध्य प्रदेश, जो मध्य प्रदेश है इससे लगी हुई है सोलह सौ किलोमीटर। राजस्थान के दस जिले मध्य प्रदेश के दस दस जिलों की सीमा से लगते हैं। राजस्थान के भी दस और मध्य प्रदेश की भी दस। जो मध्य प्रदेश है झाबुआ, रतलाम, मंदसौर, नीमच, देखिए नीमच के बाद दे रखा है आगरमालवा, ये दे रखा राजगढ़, गुना, शिवपुरी, श्योपुर और मुरैना, ये दे रखे हैं। मध्य प्रदेश के साथ सर्वाधिक झालावाड़, मध्य प्रदेश के साथ सर्वाधिक सीमा किसकी लगी हुई है? झालावाड़, जबकि न्यूनतम लगी हुई है भीलवाड़ा के साथ। बहुत इंपॉर्टेंट है, पिछले बार ये पूछा गया प्रश्न है, झालावाड़ और भीलवाड़ा। देखिए इसको आप अच्छे से देख लेना। गुजरात, गुजरात के साथ सर्वाधिक सीमा लगी हुई है, गुजरात के साथ वो लगी हुई है छः जिलों से। एक गुजरात है, इसकी जो अभी सब सीमा है लंबाई किलोमीटर की वो है एक हज़ार बाईस। अब आप देखेंगे छः जिलों से लगी है और गुजरात के भी छः जिले हैं। देखिए गुजरात के भी छः जिले हैं, ये लगे हुए हैं। जैसे कच्छ लगा हुआ है, बनासकांठा लगा हुआ है, साबरकांठा लगा हुआ है और अरावली, महिसागर और दाहोद, ये क्षेत्र से क्या है लगे हुए हैं। अब आप लोगों ने देखा है सबसे ज़्यादा अंतर्राज्यीय सीमा मध्य प्रदेश की 1600 किलोमीटर, सबसे कम पंजाब की नवासी किलोमीटर लगी हुई है।
देखिए साथियों, ये भी लिखा है राजस्थान के परिधीय ज़िले, इनको आप पढ़ लेना। परिधीय ज़िले यानी जो दीवार बना रहे हैं वो कौन कौन से, ये सारे लिखे हुए हैं, इनको आप भली भांति अच्छी तरह से देख लेंगे साथियों। आगे देखेंगे राजस्थान के अंतर्राज्यीय सीमा जिले तेईस हैं, ये लिख रखे हैं अंतर्राज्यीय सीमा जिले तेईस। इन तेईस के तेईस जिलों को आप पढ़ सकते हैं कौन कौन से हैं, ये देखिए सारे ये दे रखे हैं। आप देखेंगे राजस्थान के केवल अंतर्राज्यीय सीमा वाले जिले इक्कीस हैं, ये वाले देखिए, तो इनको देख लेना आप कौन कौन से हैं। अब है अंतर्वर्ती जिले जो ना राज्य से ना किसी देश से सीमा बनाते हैं, उनकी संख्या आठ है। वो इस तरह से ये लिख रहे हैं सारे, ये, ये जिले बने हुए हैं आठ। पाली जिले से सर्वाधिक आठ जिलों की सीमा लगती है। कितने जिलों की? आठ जिलों की। इसकी हम बहुत शानदार ट्रिक बताते हैं और इसकी ट्रिक है ए पाली उसी बाजार ना जा, ए पाली उसी बाजार ना जा, बाजार ना जा। देखिए साथियों, ए से अजमेर, पा, पाली से पाली, ऊ से उदयपुर, सिरोही, बाड़मेर, जालौर, राजसमंद, नागौर और जैसलमेर, इनसे लगी हुई है। आप लोग देखेंगे ऐसे चार जिले हैं जिनकी सीमाएँ दो दो जिलों से लगी हुई हैं, दो दो राज्यों से लगी हुई हैं। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है साथियों, देखना जरा। ऐसे कितने जिले हैं जिनकी सीमाएँ दो दो जिलों से लगी हुई हैं? वो हैं हनुमानगढ़, पंजाब से लग रहा है, हरियाणा से लग रहा है, भरतपुर हरियाणा से भी लग रहा है, उत्तर प्रदेश से भी, धौलपुर उत्तर प्रदेश से भी लग रहा है और मध्य प्रदेश से भी लग रहा है, बांसवाड़ा मध्य प्रदेश और गुजरात दोनों से लग रहा है। ये था साथियों। अब देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय जो सीमा है रेड क्लिफ, जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेड क्लिफ है ये स्थित है, ये देखिए उन्नीस सौ सैंतालीस को चौदह पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इसकी स्थापना की गई थी, ऐसे निर्धारित किया गया था। भारत के साथ इसकी कुल सीमा है तैंतीस सौ दस, तैंतीस सौ दस में से केवल भारत में तैंतीस सौ दस है और राजस्थान में इसका हिस्सा एक हज़ार सत्तर है। कितना साथियों? देखिए ये दे रखा, यानी रेड क्लिफ के साथ राजस्थान की कुल सीमा एक हज़ार सत्तर है, ये वाली एक हज़ार सत्तर, ये वाली, और ये चार जिलों के साथ लगी हुई है और चार जिले हैं, काफ़ी अच्छे दे रखे हैं इसमें। श्री गंगानगर दे रखा है दो सौ दस, बीकानेर एक सौ अड़सठ, चार सौ चौंसठ जैसलमेर और बाड़मेर दो सौ अट्ठाईस। तो मैंने आपको पीछे इसकी ट्रिक बताई है, बिग बाजे, बहुत अच्छे, इसी के माध्यम से हम कर सकते हैं इसे, बीकानेर, गंगानगर, बाड़मेर और जैसलमेर। तो इनकी ट्रिक है, सही क्रम है इनका, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग देखेंगे रेड क्लिफ रेखा, रेखा राज्य यानी राज्य उत्तर में गंगानगर हिंदूमल कोट से स्टार्ट होती है और ये बाड़मेर में शाहगढ़ बाखासर, शाहगढ़ में बाखासर गांव में यहाँ तक जाती है। साथियों जो पाकिस्तान के नौ जिले सीमा बनाते हैं, कितने जिले हैं? नौ जिले, जबकि राजस्थान के चार जिले। तो ये देख दे रखा है पंजाब प्रांत का बहावलपुर, यानी बहावल नगर, रहीम यार खान तथा सिंध प्रांत के घोटकी, सुक्कर, खैरपुर, संगपुर, अमरकोट, थारपारकर आदि। अब दोबारा देख लो उनको, आराम से पढ़ लेना इनको। राजस्थान के साथ सर्वाधिक सीमा बहावलपुर की और सबसे कम खैरपुर की है। देखिए साथियों, सर्वाधिक बहावलपुर और सबसे कम खैरपुर की सीमा लगी हुई है। देखिए साथियों, आपको मुझे कमेंट करके बताना है कि राजस्थान के वे कौन-कौन से दो जिले हैं जो राजस्थान के वे कौन से दो जिले हैं जो मध्य प्रदेश से दो बार सीमा बनाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपको हमें कमेंट करके बताना है। हमें लगेगा आपने हमारा वीडियो देखा है तो वे कौन से दो जिले हैं जो राजस्थान से, यानी राजस्थान के कौन से दो जिले हैं जो मध्य प्रदेश से दो बार सीमा बनाते हैं। और साथियों, आपको ये बताना है राजस्थान से, राजस्थान के कौन से वो दो जिले हैं जो खंडित रूप में बसे हुए हैं। तो देखिए साथियों, यदि आपको हमारा वीडियो जरा भी पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर, साथियों सब्सक्राइब जरूर कर दें। देखिए साथियों, हम आपको देते रहेंगे ऐसे ही दमदार वीडियो। यदि आपको ऐसे ही दमदार वीडियो चाहिए तो साथियों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को निकटवर्ती फ्रेंडों पर शेयर कर दें। Thank you साथियों, हम हाजिर होंगे एक ऐसे ही दमदार राजस्थान के वीडियो के साथ। Thank you.